अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में आपके साथ इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे कि Pakistan Medical Commission की ऑफिशियल website के ऊपर National Waiting Merit List for private medical colleges लगा दी गई है। इस Merit List का मकसद ये है कि अब चूँकि रिसेंटली PMC ने vacant seats के ऊपर Merit List की अनाउंसमेंट की है पाकिस्तान के तमाम private medical and dental colleges में खाली बच जाने वाली सीटों के हवाले से, तो अब उसमें ये होगा कि फर्दर Merit List तो लगनी कोई नहीं है, ना ही सरकारी मेडिकल कॉलेजेस के हवाले से और ना ही private medical colleges की। तो अब private medical colleges को ये इख्तियार दे दिया गया है कि अगर तो जो students vacant seats की Merit List में सिलेक्ट हो चुके हैं और वो आठ तारीख तक फ़ीस सबमिट करवा कर अपनी सीट सिक्योर नहीं करते हैं, तो उसके बाद फिर इनके पास ऑप्शन मौजूद होगा कि National Waiting Merit List for private medical colleges में जो मेरिट पर आने वाले बाकी बच्चे हैं तो उनको कॉल कर सकते हैं, उनके साथ राब्ता करके उन्हें एडमिशन ऑफ़र कर सकते हैं। और इस तरीके से होगा ये कि जो private medical colleges में सीटें खाली बच जाएंगी उनके ऊपर भी MBBS और BDS के प्रोग्राम्स में दाखिले हो जाएंगे। तो अब ये एक सेकंड ऑप्शन के तौर पर private medical colleges को लिबर्टी दे दी गई है कि आप लोग अगर सिलेक्टेड students की मेरिट लिस्टों में नाम आने के बावजूद students दाखिला नहीं लेते हैं तो आप इनमें फर्दर students के दाखिले कर सकते हैं, जो कि National Waiting Merit List for private medical colleges PMC की ऑफिशियल website के ऊपर अनाउंस की जा चुकी है। तो इस सिलसिले में Pakistan Medical Commission की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो कि National Waiting Merit List for private medical colleges के हवाले से है, जिसमें यह बताया गया है कि PMC की तरफ से Public और private medical and dental colleges की vacant seats के ऊपर Merit List लगा दी गई हैं और सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में तो student जो हैं वो अकॉर्डिंगली अपने एडमिशन सिक्योर कर लेंगे। और private medical colleges की vacant Merit List में से जो students admission सिक्योर नहीं करते हैं तो ऐसे केस में private colleges National Waiting Merit List में से students को कॉल कर सकते हैं और अगर वो इंटरेस्टेड हुए तो वो गिवन टाइम में अपना फ़ीस सबमिट करवा कर सीट सिक्योर कर सकते हैं। याद रहे कि ये जो National Waiting Merit List है ये सिर्फ private medical and dental colleges में एडमिशन के लिए है, जबकि इसका सरकारी medical and dental colleges में एडमिशन से किसी किस्म का कोई ताल्लुक नहीं है और ना ही PMC ने सरकारी medical and dental colleges के हवाले से किसी किस्म की नेशनल वेटिंग लिस्ट जारी की है। ऐसे student जिनका PMC की तरफ से जारी होने वाली Merit List में नाम आया था जो कि private medical and dental colleges की vacant seats के लिए था, तो उनके पास तो चूँकि 8 मार्च 2022 तक का टाइम अवेलेबल है कि वो अपनी फ़ीस सबमिट करवा कर सीट सिक्योर करें, और जो students एडमिशन नहीं हासिल करना चाहते तो वो 8 मार्च की रात 9 बजे तक PMC को लाजमी ईमेल करके इन्फॉर्म कर दें कि वो एडमिशन लेने में इंटरेस्टेड नहीं है। तो इसके बाद private medical colleges National Waiting Merit List में से students को कॉल करेंगे और उन्हें एडमिशन ऑफर करेंगे, और जो students National Waiting Merit List में मौजूद हैं और वो मुतल्लिका कॉलेजेस की तरफ से एडमिशन ऑफर करने पर एडमिशन एक्सेप्ट कर लेते हैं तो तमाम कॉलेजेस को ऐसे students के एडमिशन से मुतालिक PMC को 10 मार्च 2022 तक लाजमी नोटिफाई करना होगा। और तमाम private medical colleges admission के वक्त students के क्रीडेंशियल्स और मैट्रिक, एफएससी और एंट्री टेस्ट के मार्क्स को वेरीफाई करेंगे। यानी PMC की तरफ से सिर्फ दो दिन का टाइम दिया गया है private medical colleges को कि ऑलरेडी जो सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं Merit List के मुताबिक उनको तो चलें 8 मार्च तक का टाइम दिया गया है कि वो अगर तो एडमिशन लेना चाहते हैं तो फ़ी जमा करवा दें, अगर नहीं लेना चाहते तो वो PMC को ईमेल करके इन्फॉर्म कर दें। लेकिन 8 मार्च के बाद फिर 9 और 10 मार्च सिर्फ 2 दिन का टाइम अवेलेबल होगा कि private medical and dental colleges वो National Waiting Merit List में से स्टूडेंट्स को कॉल करेंगे, उन्हें एडमिशन ऑफर करेंगे और 2 दिनों के अंदर अंदर इन स्टूडेंट्स को फ़ीस सबमिट करवानी पड़ेगी। और फिर जो स्टूडेंट्स ये फ़ीस सबमिट करवा कर सीट सिक्योर करेंगे तो 10 मार्च तक फिर इन तमाम कॉलेजेस को उन सिलेक्टेड स्टूडेंट्स की लिस्ट जो है वो PMC को सबमिट करनी होगी। इसके साथ ही नोटिफिकेशन में National Waiting Merit List को एक्सेस करने का लिंक भी दिया गया है और अगर आप ये लिंक ओपन करें तो यहाँ ऐसे तमाम स्टूडेंट्स की लिस्ट लगाई गई है जो कि एडमिशन हासिल करने में कामयाब तो नहीं हो सके हैं। ये तमाम स्टूडेंट्स वेटिंग लिस्ट में शामिल किए गए हैं। इनमें स्टूडेंट्स का सीरियल नंबर, MDCAT का रोल नंबर, स्टूडेंट नेम, उनके MDCAT के मार्क्स, टोटल मेरिट और जो अप्लाई करते हुए उन्होंने 5 कॉलेजेस की प्रेफरेंस सेलेक्ट की थी तो उन सब की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। इस लिस्ट को MDCAT के ऑब्टेन्ड मार्क्स के हिसाब से अरेंज किया गया है। सबसे ज़्यादा नंबर यहाँ पर जिस स्टूडेंट के हैं वो 180 हैं और उसके बाद फिर फर्दर इसमें ये लिस्ट नीचे तक जाती रहेगी। तकरीबन 6000 से ज़्यादा स्टूडेंट्स का नाम Waiting Merit List में शामिल किया गया है। चूँकि इस मरतबा PMC की तरफ से ये अनाउंसमेंट की गई थी कि vacant seats के ऊपर जो एडमिशन्स हैं private medical and dental colleges में, तो वो एडमिशन्स किए जाएंगे सिर्फ MDCAT के मार्क्स की बुनियाद पर और उसमें मैट्रिक या FSc के मार्क्स की किसी किस्म की वेटेज शामिल नहीं होगी। तो PMC की तरफ से National Waiting Merit List में टोटल 6309 स्टूडेंट्स का नाम आया है। सबसे आखिरी जो स्टूडेंट है उसके 158 मार्क्स हैं, उसका एग्रीगेट 75.2381% बन रहा है। फिर इस बात का भी ख्याल रहे कि कोई भी स्टूडेंट ख़ुद से किसी private medical या dental college को एडमिशन के लिए अप्रोच नहीं कर सकता है। PMC के इस रेगुलेशन के मुताबिक सिर्फ private medical colleges को ही ये इख्तियार दिया गया है कि वो मुतल्लिका स्टूडेंट्स के साथ जो है वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, उन्हें एडमिशन ऑफ़र कर सकते हैं। अब इस सिलसिले में शर्त ये रखी गई है कि एक तो जिस भी स्टूडेंट को एडमिशन ऑफ़र किया जाएगा वो मेरिट पर पूरा उतरता होना चाहिए। सेकेंडली, सिर्फ वही कॉलेजेस आपको एडमिशन ऑफ़र कर सकते हैं जिनकी प्रेफरेंसेस आपने PMC के पोर्टल के ऊपर vacant seats में अप्लाई करते हुए सिलेक्ट की थी। यानी उस वक्त जब आपने ऑनलाइन अप्लाई किया था PMC की website के थ्रू vacant seats के ऊपर, तो जिन 5 मेडिकल या dental colleges की प्रेफरेंस आपने सेलेक्ट की थी तो सिर्फ वही कॉलेजेस आपको कॉल करके एडमिशन ऑफर कर सकते हैं। उसके अलावा बाकी किसी कॉलेज से ना तो आप खुद डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं एडमिशन के लिए और ना ही वो कॉलेजेस आपको एडमिशन ऑफर कर सकते हैं। इसके बाद जो PMC की तरफ से सरकारी और private sector medical and dental colleges की vacant seats की मेरिट लिस्टें लगाई गई हैं, तो इसमें स्टूडेंट्स की तरफ से ये तशवीश का इजहार किया जा रहा है कि PMC ने पहले तो काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ vacant seats की अनाउंसमेंट की की थी कि जी बहुत ज़्यादा सीटें अवेलेबल हैं, जबकि जब Merit List लगाई गई है तो उसमें कम स्टूडेंट्स की सिलेक्शन हुई है। ख़ासतौर पर अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो CMH Multan Institute of Medical Sciences के हवाले से काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया और वहाँ पर इसे अपनी प्रेफरेंस में भी सिलेक्ट किया, लेकिन जब Merit List लगाई गई तो CMH Multan में किसी एक भी स्टूडेंट का नाम शामिल नहीं किया गया था। तो इससे जो है वो एक ये गुमान पैदा हो रहा है कि अल्लाह जाने PMC ने जो है वो अंदर खाते उन सीटों का क्या किया है। लेकिन इसमें जो लॉजिक मुझे समझ आती है उसमें यह कि सबसे पहले जब PMC ने vacant seats की अनाउंसमेंट की थी तो उन्होंने एक आ, एक प्रेस रिलीज जारी की थी, एक नोटिफिकेशन अपनी website के ऊपर अपलोड किया गया किया था, जिसके मुताबिक तकरीबन अट्ठावन सौ के करीब खाली सीटें बची हुई थी पूरे पाकिस्तान के तमाम जो गवर्नमेंट और private medical and dental colleges हैं, तो अट्ठावन सौ के करीब खाली सीटों की अनाउंसमेंट की गई थी। और ये लग रहा था कि शायद इतनी ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स अगर अवेलेबल हैं तो जितने भी students जिनका दाखिला इस साल नहीं हो सका और वो एलिजिबल हैं तो जब वो अप्लाई करेंगे तो उनका इन खाली सीटों के ऊपर एडमिशन हो जाएगा। PMC की तरफ से जो स्टैटिस्टिक्स जारी किए गए उसमें बताया गया कि MBBS की पाकिस्तान में टोटल सत्रह हज़ार पैंसठ सीटें अवेलेबल हैं, जिनमें से तीन हज़ार नौ सौ सैंतीस सीटें खाली बच चुकी हैं। BDS की पाकिस्तान भर में छत्तीस सौ बयासी सीटों में से उन्नीस सौ छत्तीस सीटें खाली बची हैं। और इस तरह MBBS और BDS की टोटल सीटें पाँच हज़ार आठ सौ तिहत्तर हैं जो कि vacant seats हैं और इनके ऊपर एडमिशन नहीं हुआ है। लेकिन फिर PMC की तरफ से कुछ दिनों के बाद एक और डॉक्यूमेंट website के ऊपर अपलोड किया गया और यहाँ जो स्टैटिस्टिक्स शेयर किए गए उसके मुताबिक बताया गया कि पाकिस्तान के तमाम जो प्राइवेट dental colleges हैं वहाँ पर BDS की टोटल नौ सौ छः सीटें खाली हैं। Public सेक्टर के dental colleges में टोटल एक सौ पचपन, private sector medical colleges में MBBS की दो सौ चौरासी, जबकि public sector medical colleges में MBBS की टोटल पाँच सौ बहत्तर खाली सीटें बची हैं। और इस डॉक्यूमेंट के मुताबिक अगर vacant seats की कैलकुलेशन की जाए तो पाकिस्तान के तमाम private sector medical and dental colleges में तकरीबन बारह सौ के करीब MBBS और BDS की सीटें हैं, जबकि public सेक्टर के medical and dental colleges में टोटल सवा सात सौ के करीब MBBS और BDS की खाली सीटें बची हैं। लेकिन जब PMC की तरफ से सरकारी medical and dental colleges की merit list दो मार्च को डिस्प्ले की गई तो बजाय सवा सात सौ students के तकरीबन पाँच सवा पाँच सौ students की merit list लगाई गई। इसी तरीके से private medical and dental colleges की भी जो मेरिट लिस्टें हैं वो तकरीबन बारह सौ से ज़्यादा students इसमें सिलेक्टेड हैं। तो ये जो सीटों के डिस्ट्रीब्यूशन की जो है वो खिलाफ वर्जी हुई है कि पहले सीटें ज़्यादा खाली थी लेकिन merit list में नाम कम आ गया है, कहाँ अट्ठावन सौ से ज़्यादा सीटों से बात स्टार्ट हुई और उसके बाद फिर ये बारह सौ सवा बारह सौ और सरकारी मेडिकल कॉलेजेस में सवा सात सौ तक आ गई और मेरिट लिस्टों में जो है उससे भी सीटें कम हो गई। तो इसके पीछे जो लॉजिक समझ आती है वो ये है कि जो private medical and dental colleges और सरकारी medical and dental colleges को पहले टाइम दिया गया था कि आप दस फरवरी तक अपने एडमिशन वाइंड अप करें, उसके बाद फिर इन्हें अठारह फरवरी तक का टाइम दिया गया था कि आप अपने सिलेक्टेड students की जो लिस्टें हैं वो PMC में सबमिट करवाएं। फिर उसके बाद जैसे जैसे लिस्टें सबमिट होती जाती थी तो PMC की तरफ से vacant seats की जो स्टैटिस्टिक्स हैं वो शेयर किए जाते रहे। यानी अठारह फरवरी तक पाकिस्तान के तमाम मेडिकल कॉलेजेस की तरफ से जो लिस्टें सबमिट की गई तो उसके मुताबिक तो अट्ठावन सौ सीटें ही खाली थी। लेकिन उसके बाद फर्दर भी पाकिस्तान के तमाम कॉलेजेस की तरफ से चूँकि एडमिशन प्रोसेस तो जारी था, students को एडमिशन ऑफर किया जा रहा था, मीन वाइल स्टूडेंट जो है वो अपने गिवन टाइम के अंदर फ़ीस सबमिट करवा कर सीट सिक्योर कर रहे थे, तो with the passage of time मजीद सीटें जो हैं वो ऑक्यूपाई होती रही हैं, उनके ऊपर एडमिशन होते रहे हैं। और जब PMC की तरफ से डेडलाइन दी जाती रही और ये अनाउंस किया गया कि खाली बच जाने वाली सीटों के ऊपर जो है वो PMC खुद एडमिशन करेगी, तो फिर तमाम जो कॉलेजेस हैं उन्होंने इस एडमिशन प्रोसेस को स्पीड अप किया। वो तमाम स्टूडेंट जो पाइपलाइन में मौजूद थे जिनको एडमिशन ऑफर किया गया था उनको फ़ीस स्ट्रक्चर फ़ी जमा करवाने के लिए जो है वो टाइम दिया जाता रहा। तो ये फिर सारा मामला तेज़ तर किया जाता रहा और इवेंचुअली फिर ये कि काफ़ी ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स के ऊपर एडमिशन फाइनलाइज होते रहे।
इन कॉलेजेस ने अपनी जो अपडेटेड लिस्टें हैं PMC को फॉरवर्ड की और नतीजतन हर आने वाली जो अपडेट के साथ साथ PMC में vacant seats की तादाद जो है वो कम होती रही। तो इन दी एंड जब PMC ने पाकिस्तान के तमाम सरकारी और private sector medical and dental colleges की vacant seats के ऊपर merit list लगानी थी, तो तब तक जो इन तमाम कॉलेजेस की तरफ से अपडेटेड एडमिटेड स्टूडेंट्स की लिस्ट उनको PMC को फॉरवर्ड की गई, तो उसके मुताबिक फिर जो खाली सीटें बच गई थी सिर्फ उन्हीं के ऊपर एडमिशन्स किए गए हैं। और यही वजह है कि CMH Multan चूँकि एक बड़ा एक वैल्यूबल एक बड़ा प्रेफर्ड Medical College है, तो वहाँ पर अगर वो काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट चूँकि एडमिशन की लाइन में थे, तो जब ये vacant seats की अनाउंसमेंट हुई तो फिर उनकी तरफ से प्रोसेस तेज़ किया गया और जो उनकी चंद एक सीटें अगर खाली बच भी गई थी तो ऑन एंड फाइन उनमें एडमिशन्स किए गए और जब तक कि vacant seats की merit list लगाई गई तो वहाँ पर तमाम सीटें कंप्लीट हो चुकी थी। फिर इसके बाद आपके साथ MDCAT 2022 से रिलेटेड अपडेट शेयर करते चलें कि इस साल PMC की तरफ से शेड्यूल अनाउंस कर दिया गया है कि 15 अगस्त से लेकर 20 सितंबर तक MDCAT का टेस्ट कंडक्ट किया जाएगा। स्टूडेंट जो है वो अपनी मर्ज़ी से कोई भी टेस्ट डेट सेलेक्ट कर सकते हैं। अप्लाई करते हुए इन्होंने तीन टेस्ट डेट्स की जो है वो सिलेक्शन करनी होती है और तीनों में से जो भी अवेलेबल टेस्ट डेट हुई तो PMC की तरफ से वो एलोकेट कर दी जाती है। फिर इसके अलावा स्टूडेंट्स ये भी पूछ रहे हैं कि MDCAT 2022 की रजिस्ट्रेशन कब स्टार्ट होगी, तो मेरा ख्याल है इसका आइडियल टाइम जून जुलाई के महीने में होता है। तकरीबन एक माह का आपके पास टाइम अवेलेबल होता है कि आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन अपनी कंप्लीट करके MDCAT के लिए अप्लाई कर दें। लेकिन ये रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगी एग्ज़ाम स्टार्ट होने से, यानी आपके जो MDCAT का टेस्ट जो कि पंद्रह अगस्त से स्टार्ट हो रहा है तो उससे तकरीबन एक डेढ़ माह पहले इसकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगी। मुमकिन है एंड ऑफ जून या जुलाई में पूरा महीना इसकी रजिस्ट्रेशन होगी। लेकिन जैसे रजिस्ट्रेशन के हवाले से कोई भी अपडेट सामने आती है, शेड्यूल अनाउंस होता है, तो वो भी आपको बता देंगे। PMC का सिलेबस जो है वो फाइनलाइज हो चुका है, वो आप PMC की website से डाउनलोड कर लें। उसमें हल्की फुल्की अगर चेंजेस की भी गई तो वो बाद में PMC की तरफ से नोटिफाई कर दिया जाएगा, लेकिन मोस्ट ऑफ द पार्ट जो आपका MDCAT का सिलेबस है वो यही रहेगा। और इसके अलावा PMC की तरफ से ये बात भी वाज़ेह कर दी गई है कि कोई भी स्टूडेंट MDCAT में अपीयर हो सकता है। मिनिमम एज जो इसके लिए रखी गई है वो ये है कि 16 साल से ज़्यादा उम्र होनी चाहिए स्टूडेंट की, और आप के चाहे जितने मर्जी नंबर हैं, ज़्यादा हैं कम हैं, आप MDCAT के लिए अप्लाई कर सकते हैं। MDCAT में अपीयर होने के लिए कोई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं रखा गया कि आपके जनाब इतने नंबर FSc में हों या इतने नंबर मैट्रिक में हों, कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। सिर्फ उम्र की एक कैद रखी गई है कि 16 साल से ज़्यादा आपकी उम्र हो, बाकी आप अपीयर हो सकते हैं। लेकिन जब आप MDCAT दे देने के बाद Medical and Dental colleges में एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे तो फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वहाँ पर लागू होता है कि आपके FSc में मिनिमम 65% मार्क्स होने चाहिए, MDCAT में भी मिनिमम 65% मार्क्स के साथ आपने इसको क्वालिफाई किया हो। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनके FSc में 65% से मार्क्स कम हैं, यानी अभी करंटली उनके मार्क्स जो हैं वो Medical Colleges में एडमिशन लेने के लायक नहीं हैं और वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को मीट नहीं करते हैं, तो वो भी बेशक MDCAT दे दें। बाद में अगर वो इंप्रूवमेंट कर लेते हैं, किसी तरीके से अपने मार्क्स वो इंक्रीज़ कर लेते हैं और उनके पास चांस अभी अवेलेबल है, तो बाद में इंप्रूवमेंट हो जाएगी, वो अपने मार्क्स इंक्रीज़ कर सकते हैं। एंड एट that time फिर ये होगा कि MDCAT भी क्वालिफाई होगा, MDCAT के साथ साथ FSc के नंबर भी आपके ठीक होंगे, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ये पूछ रहे थे कि आपके FSc में जी 65% मार्क्स कम हैं तो क्या अप्लाई कर सकते हैं, तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, बस आपकी उम्र 16 साल से ज़्यादा होनी चाहिए।